म्यांमार में लोकतंत्र। 4 जनवरी सन 1948 को ऑंग सैन नामक एक बर्मन जातीय समूह के नेता के नेतृत्व में म्यांमार को स्वतंत्रता मिली। सन उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ छप्पन एवं 1960 में चुनाव हुए। स्वतंत्र बर्मा में साव शो थैक प्रथम राष्ट्रपति एवं यू नू प्रथम प्रधानमंत्री थे। सेना अध्यक्ष जनरल नेविन ने सन उन्नीस सौ बासठ में निर्वाचित सरकार का तख्ता पलट दिया और देश का शासन अपने हाथों में ले लिया। सन उन्नीस सौ बासठ एवं सन 1965 के बीच ज़मींदारी और सूदखोरी के खिलाफ महत्वपूर्ण कानून बनाए गए। सन 1988 में सेना के खिलाफ एक बड़ा विरोध प्रदर्शन किया गया, जिसे सेना ने बड़ी निर्ममता से कुचल दिया। म्यांमार के शासकों ने सन 1990 में चुनाव घोषित किए। इन चुनावों में एक राजनैतिक दल National League for Democracy NLD ने 80 प्रतिशत के भारी बहुमत से चुनाव में जीत हासिल की, जबकि उनकी नेता सूकी जेल में थीं।